नमस्कार दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको फ्लावर बना कर दिखाऊंगी यह बनाया है चैनिस टीच से इस फ्लावर के अंदर पूरे चैनिस टीच ही बनानी है इसमें मैंने तीन कलर यूज की है एक यह मरजेंटा कलर दार्क पिंक यह और यह ब्ल्यू कला मैंने यह आपको जो भी अच्छा लगेगा आप उसी से बना सकते हैं जरूरी नहीं कि आप इसी कलर से बनाए अब मैं इसको सबसे वहली जो यह डार्क पिंक वाला कलर है इसी से ही इसको बनाऊंगी ही यह लेनी है नीचे से निकालनी है इस वाले धागे की अपने अंगठ Ministrop के नीचे दबानाना है और जहां से निकला है वही से अम यह स्व cruelty डालनी है इस तरीके से और ऐसे छोटे छोटे श्टीच लेने हैं धागे के अंदर से ही हमें सुई को निकालना है जब हम दूसरा स्टीच लेंगे तो यह जो पहले वाला स्टीच हमारा बनाया है इसी के अंदर से सुई निकालेंगे फिर इसी तरह छोटे छोटे श्टीज धागे के अंदर से ही सुई निकालेंगे इस तरीके से यह अपना यह वाला धागा उठे के नीचे दबा कर रखें क्योंकि यह फिर सामने आएगा तो प्रेसान रहेंगे और इससे धागा उलजेगा भी नहीं इस तरीके से इसको जाद नीखीचना धागे को बस यह ध्यान रखना जो इस्टीज हमने पहले बनाया उसी के अंदर से दूबरा सुई को निकालना है कालना है झाल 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 इस तरीके से अब यह एक पत्ती कंप्लीट हो चुकी तो अब हम सुई को इस टीच से बाहर से नीचे की साइड निकाल लेंगे इस तरीके से अब हमें दूसरी पत्ती स्टार्ट करनी है तो यह इतनी तो हो चुकी यहां तक तो अब यहां से इसके यहां से बराबर से हम सुई निकालेंगे झालेंगे झाल झाल इसी तरीके से इसको भी अब नीचे निकाल लेंगे इसी तरह ये वाली पत्ती भी इसी तरह बनानी है झाल ये जसी मनी ये बना या पत्ती तरह बनानी है झाल झाल इस तरीके से यह वाले जो हमने इस कलर से बनाया है यह पूराव कंप्लीट हो गया तो हम इस सुई को यहाई से नीचे लिकाल लेंगे अब इसमें नीचे नोट लगा देंगे इस तरीके से अब मैं इसके अंगर यह ब्लू कलर का जो सेड किया है वह इसके अंदर मैं करूंगे यह ब्लू कलर की सेड बनाऊंगीने यहाँ पर तो इसको कि इसके पास से हम निकालेंगे सुई को और यहांई से इसके पास पास से इसको स्टीच करनी है इसी तरीके से जैसे यह चैने स्टीच की इसी के अंदर से सुई निकालनी है जैसे पहले हमने वह वाली किया है इसमें मैंने 6 इस्टेंड ठेड यूज गिया है आपको अगर यह जादा मोटा लगता है तो आप इसमें ब्रीक कम धागे भी उज कर सकते हैं या फोर ले लो या फिर थ्री स्टेंड ले सकते हैं इसी तरीके से बिल्कुल इसके पास पास ये लेना है इस लाइन के और इसके दोनों के बीच में हमें इस पेस नहीं चोड़ना वह अच्छा नहीं लगेगा इसलिए हमें इससे मिला के इसको करना है झाल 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 इस तरीके से ये एक ین इसकी ब्ल्यू कलर की complete होगी तो इसी तरीके से हम इसके पास पास दूसरी लाइन भी करेंगे वो भी हम या तो इस साइड से स्टार्ट कर लो या इस से किसी से भी कर सकते हैं मैं जिधर से पहले की विप्ती स्टार्ट उधर से ही करती हूं वह भी इसके बराबर बराबर ही करनी है से करनी और ऑटो फ्सक्रार्ढर्ट ऊतरा बराबर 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 टेशल शेन्याटरRO हुआम त इसी तरीके से हम इन सब के अंदर भी ऐसे ही कर लेंगे ही बाज साङ्ड़ कर लेंगे इसी एसे बाज को बड़ो एसे हम आए सावाद कर लेंगे कर लेके से हमेशने कर लेदी दियर रह में आए झाल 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 तो अब यह प्लीव वाली लाइन कंपलीट होगी अब मैं यह जो यह पिंक वाली की है वह यहां पे करूंगी करूंगी यह जो पिंक वाला पिंक वाली लाइन करूंगी यह भी में इसी के बराबर से स्टार्ट करूंगी जैसे यह इसके बराबर से ही है इसी तरीके से यह भी चैन स्टीट से ही बनेगी सेम वही जिस तरीके से वह वाली बनाई थी हमने झाल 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 इस तरीके से अब इसको भी आपे नीचे निकाल लेंगे इसी तरीके से इन सब के अंदर भी बनानी है अब इसी तरीके से मैंने ये सब के अंदर बना ली है पिंक वाली लाइन अब उसके अंदर ये ब्ल्यू वाली बनाई है ये भी इसके अंदर इसी तरीके से बनाएंगे इन सब का पैटर्न बनाने का एक ही है सिर्फ डिजाइन अलग है इस तरीके से अब इस सुई को यहां से नीचे निकाल लेंगे इसी तरीके से इनके अंदर भी ब्ल्यू लाइन बनानी है अब यह इसकी जो स्टीज थी वो कंपलीट हो चुकी है अब मैं इसके अंदर है जो यह स्पेस इसके अंदर स्टीज बनाऊंगी इसमें मैं नेट स्टीज बनाऊंगी यहां से बीच में से सुरू करेंगे इस तरीके से यह थोड़ा स्पेस रखके फिर दूसरी लाइन बनाएंगे हम इसी तरीके से अब इस साइड तो ज्यादा कमी स्पेस है इस साइड कमी स्पेस है अब इस साइड बनाएंगे इसी तरीके से अब इधर से इधर बनाएंगे लाइन ऐसे निकाल। इस्तरीकेस करस्तरीकेस कर दो अआगान साभी है इस तरीके से से यह इसके अंदर चैक बन गई अब मैं इसकी यह आउट लाइन करूँ ए मैं डार्ट पिंक कलर से progress करूँगी इस को इसको इसके किनाखे से नीकलना यह मिल्कुल बीच में से इस तरीके से sleeping यह इसमेरी षैनिश टीच से इसकी 이쪽 क्लाइनोगी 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 धुड़ब क्लाइनोगी अजय क्लाइनोगी क्लाइन वाजवी तलाइनोगी झाल झाल इस तरीके से अब यह इसकी आउटलाइन कंप्लीट होगी तो हम इसको नीचे निकाल देएंगे यह जो इसके चैक बनी है इसके अंदर हम बोल इस्टीच बनाएंगे इसको दो या तीन बार जितना भी आपको रांड करना इतना करें और फिर ऐसे सुई को नीचे निकाल ज south republic बनाएंगे मिप पनाएंगे निकाल इससक चैक बनाएंगे यह फ्लावर अब कम्प्लीट हो चुका है आप यह फ्लावर किसी भी कुशन कवर पर गद्दे कवर पर या फिर अपने कमीज के पल्लू पर बच्चों के फिरोग पर या फिर बैड सिट पर बना सकते हैं यह बनाने के बाद बहुती सुन्दर लगता है दोस्तो मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज लाइक वे कमेंट करें और मेरी नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद